आज मेरे किचन में बन रहे हैं छोले। तो आप इसे पूरी और bhature किसी के साथ भी खा सकते हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और अगर पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें। तो छोलों के लिए मैंने 250 ग्राम छोले लिए हैं। इन्हें मैंने अच्छी तरह से धोकर रात भर भिगो दिया था। अब इन्हें उबाल लेंगे। उबालते टाइम मैंने इसमें नमक, तेज़पत्ता, तीन से चार काली मिर्च, तीन से चार लौंग, दो बड़ी इलायची डाली हैं। छोले गल गए हैं। इसमें मैंने एक विसिल लगाई थी और दो से तीन मिनट स्लो फ्लेम पे गलाया था। यहाँ मैंने तेल ले लिया है, आप घी भी ले सकते हैं। अब इसमें एक दालचीनी का टुकड़ा, ज़ीरा, तेज़पत्ता, दो से तीन काली मिर्च, दो से तीन लौंग, दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची ऐड करेंगे। अब इसमें प्याज ऐड कर देंगे, जिसमें मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज लिए और इसे बारीक पीस लिया है। अब इसमें हरी मिर्च, अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे, जिसमें मैंने दो हरी मिर्चें, एक इंच अदरक का टुकड़ा और तीन से चार मिर्च लहसुन ऐड किया है। इसे अच्छी तरह से भून लेंगे। अब इसमें टमाटर का पेस्ट ऐड करेंगे। यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। अब इसमें सूखे मसाले ऐड कर देंगे, जिसमें हाफ़ टी स्पून सौंफ पाउडर, टू टीस्पून chana masala, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, चुटकी हल्दी, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। इसमें गरम मसाला भी ऐड कर देंगे। इसे अच्छी तरह से भून लेंगे। ये मसाला अच्छी तरह से भून गया है। अब हमने जो छोले उबाले हुए थे वो भी इसमें ऐड कर देंगे।
अब जो छोले का पानी बचा हुआ था वो भी ऐड कर देंगे। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और इसमें से थोड़े से छोले लेके मैश कर लेंगे, जिससे ग्रेवी अच्छी बनेगी। हल्के हाथ से स्पून से मैश कर लीजिए। मिक्स कर लेंगे। अब दो मिनट ढककर पकाएंगे। ये देखिए छोले तैयार हो गए हैं।